Hello traders, welcome back to my YouTube channel Shine Equity. कैसे दोस्तों आप सब लोग? तो गाइस अभी फ़िलहाल जो दिन के लगभग फाइव थर्टी फाइव पी एम बज चुके हैं एज़ पर इंडियन टाइम, और अभी जो फ़िलहाल जो क्रूड का जो प्राइस है, जो रनिंग है फ़िलहाल दिसंबर फ्यूचर में लगभग सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब ट्रेड चल रहा है गाइस। तो गाइस क्या एक्सपेक्टेड मूवमेंट हो सकता है आगे आज के दिनों में और कल के दिनों में, क्या क्या एक्सपेक्टेड टारगेट हम लेके चल सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे, और natural gas के बारे में भी देखेंगे हम क्या मोमेंटम आगे पॉसिबल है उसके बारे में हम चेक करेंगे। बट गाइस सबसे पहले अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लेना ताकि आपको daily updates time to time मिलती रहे। तो गाइस जैसे कि आप देख रहे हो गाइस ये crude oil का चार्ट है गाइस, मैं प्योरली बताऊंगा गाइस कैसे एनालिसिस करते हैं, क्या टारगेट बन सकता है, क्या सपोर्ट बन सकता है गाइस। तो गाइस सिंपल सा फंडा है गाइस, मार्केट का रूल क्या है, एक ब्रेकआउट ब्रेकडाउन, जब तक ये दोनों चीज़ें होती रहेगी तब तक हमें मोमेंटम मिलता रहेगा, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले हमने क्या किया था आज के दिनों में, हमने हमारे पेड ग्रुप में कॉल ऑप्शन दिया था मॉर्निंग में ही, अच्छा खासा मोमेंटम दिया गाइस। अच्छा खासा मोमेंटम देने के बाद हमने अच्छा खासा प्रॉफिट भी बुक किया गाइस हमारे पेड ग्रुप में। अब हम बात करेंगे क्यों मार्केट आज के दिनों में हमने देखा तेजी देखा गाइस, उसके पीछे क्या रीज़न है गाइस। दो चीज़ें हैं गाइस, एक ओपेक कंट्रीज के द्वारा एक आउटपुट, अ, सप्लाई दी जा रही है गाइस crude oil के लिए, और गाइस चाइना में जो केसेस है बहुत कम होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से हमने कल देखा, कल हमने रिकवरी देखा, आज के दिनों में भी हमने देखा मार्केट में तेजी देखा है। तो गाइस क्या पॉसिबल हो सकता है एज पर टेक्निकल चार्ट, उसके बारे में बात करेंगे। तो गाइस ये चार्ट है गाइस, मैंने वन आवर का चार्ट लिया हुआ, आप जाके देख सकते हो गाइस। मैं प्रॉपरली एक ट्रेंड लाइन लिया हूँ। ट्रेंड लाइन जैसे कि आप देखते हो गाइस, एक वहाँ से एक हाई से लेके एक लो तक का मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाया, और आप देख सकते हो गाइस एक यहाँ पे एक, अ, एरिया यहाँ पे जिसने इसको काटा हुआ है एक ट्रेंड लाइन है। मतलब गाइस कहीं ना कहीं गाइस जो लो एरिया था, यहाँ तक का लो एरिया, ये लो एरिया, ये लो एरिया, सबको ब्रेक करके अभी तेजी की तरफ जा रहा है crude oil. मतलब यहाँ से चांसेस ज़्यादा है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाए। तो गाइस क्या एक्सपेक्टेड टारगेट बन सकता है, एक चीज़ क्लियर है गाइस, अभी तक आप जाके चेक कर सकते हो इसके पहले का हाई क्या था, जहाँ से हमने रिवर्सल देखा crude oil में, जो कि जो रिवर्सल था ना गाइस, मैं आपको बता देता हूँ क्या रिवर्सल था। लगभग कहीं ना कहीं गाइस ये उसका लेवल था जो कि सिक्स फाइव फाइव थ्री, जहाँ से हमने देखा रिवर्सल डाउन साइड था। उसके बाद अभी थोड़ी तेजी देख रहे हैं, बट गाइस six thousand five fifty fifty three एक रेजिस्टेंस का काम करेगा अभी भी crude oil के लिए। भले ही ट्रेंड लाइन उसने क्रॉस कर दिया है, और ट्रेंड लाइन के बेसिस पे हमने एक कॉल ऑप्शन और दिया हुआ जो हमारे पेड ग्रुप में फिलहाल अभी रनिंग है गाइस। बट गाइस याद रखना सिक्स थाउजेंड फाइव फिफ्टी के ऊपर हम तेजी देखेंगे, ठीक है। 6550 के ऊपर जो टारगेट बन के आ सकता है गाइस, आप देख सकते हो गाइस इसके बीच में कोई भी टारगेट्स नहीं दिख रहे हैं। एक छोटा सा हडल बनेगा 6600 का, देन गाइस क्लियर हमें अप ट्रेंड मिलेगा 6735 तक के लिए, ठीक है। मतलब कैसा है गाइस, 6550 क्रॉस किया, सस्टेन किया, 6000 एक हडल का काम करेगा। 6600 के ऊपर गाइस 6735 इजीली आ जाएगा गाइस। उसके बाद तो गाइस मार्केट का ट्रेंड हो सकता है अलग चेंज, तो उसके बाद हम बाद में बात करेंगे। बट मेरा यहाँ से जो व्यू है गाइस 6500 के ऊपर सस्टेन करता है तो गाइस इजीली 6700 का जो टारगेट है हमारा वो इजीली आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये इसी के बेस पे मैंने कॉल ऑप्शन दिया हुआ हमारे पेड ग्रुप में गाइस। इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इजी फंडा है, ठीक है। मार्केट इजी है बहुत समझने के लिए, सिर्फ हमें ध्यान देना पड़ता है कि कौन से टाइम पे क्या वॉल्यूम्स के साथ में क्या ब्रेकआउट जा रहा है। तो गाइस ये वॉल्यूम्स के साथ में ब्रेकआउट दिया गाइस आज के दिनों में, जिसकी वजह से हमें, और कल के दिनों में दिया था गाइस, ऐसा नहीं कल के दिनों में नहीं दिया था, कल के दिनों में दिया था आफ्टरनून के बाद, ठीक है। तो guys overall guys positive sentiments है, बिकॉज जब मार्केट में जब बैड न्यूज़ आता है बहुत अच्छा खासा गिरता है, बट जब गुड न्यूज़ आता है गाइस तो उसको दो गुना चढ़ा के लेके जाता है मार्केट। तो वही चीज़ यहाँ पर भी होगा गाइस crude oil में। अभी फिलहाल जो मैंने बताया न्यूज़, चाइना में जो केसेस है लॉकडाउन के बहुत कम होते जा रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं गाइस जो सप्लाई कंसर्न्स था, जो गाइस जो डिमांड कंसर्न्स था crude oil को लेकर, वो तो उसमें थोड़ी तेजी देखेंगे हम और अच्छा खासा मोमेंटम मिलेगा गाइस, ठीक है। तो गाइस मेरा ट्रेंड अभी भी अपसाइड के लिए है, बट गाइस क्या TRADE SET-UP बन सकता है down side. Down side guys मैंने आपके सामने मैंने कैंडल्स को और जैसे कि आप देख सकते हो मैंने हॉरिजॉन्टल लाइंस मैंने प्लॉट किया हुआ है, सिंपल दिख के आ रहा है गाइस। आप जे आप ये देख लो, ये जो भी जितने भी ये दिख रहे हैं, एक यहाँ पर लो, एक यहाँ पर लो, मतलब दिख रहा है आपको गाइस ये सारे लो, करेक्ट। अगर ये लोगों को ये कहीं ना कहीं एक सपोर्ट का काम करेगा गाइस, ठीक है। ये अगर सपोर्ट ब्रेक करता है तो गाइस हम वापस इजीली टारगेट जा सकते हैं 6200, 6100 के लिए, ठीक है। बट गाइस ये थोड़ा टारगेट, मतलब ये जो 6350 मैंने बताया, इसके नीचे आना थोड़ा मुश्किल है, बिकॉज कहीं ना कहीं एक मार्केट का बेस होता है, वो मार्केट के बेस के बाद मार्केट को ऊपर जाना पड़ता ही है गाइस। बोलते हैं ना every market has a correction, जब वो कुछ ऊंचाई पे जाने के बाद, तो वैसे ही गाइस नीचे आने के बाद भी उसके अंदर रिएक्शन होता है। तो मार्केट अब नीचे जा चुका था crude oil का, तो कहीं ना कहीं यहाँ से जरूरी है मार्केट को थोड़ा ऊपर जाना। हाँ, बाद में जो न्यूज़ आएगा उसके ऊपर डिपेंड करता है मार्केट का कैसा मोमेंटम रहेगा, बट अब यहाँ से गाइस मार्केट में अप ट्रेंड दिख रहा है। मेरे ख्याल से गाइस आने वाले वन वीक के अंदर हम 7000 तक इजीली पहुंच सकते हैं गाइस, ठीक है। तो गाइस ये मेरा व्यू था गाइस, मैंने आपको इजीली बता दिया crude oil के ऊपर। अब चलो हम बात करते हैं natural gas में क्या क्या मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। Natural gas आज के दिनों में कहीं ना कहीं गाइस वन, वन और टू परसेंट की पॉजिटिव ओपनिंग के बाद मार्केट कहीं ना कहीं गाइस natural gas का साइड बेस रहा, इतना मोमेंटम नहीं रहा गाइस, जिसकी वजह से हम आगे अच्छा खासा ट्रेड कर सके। बट गाइस हमने हमारे पेड ग्रुप में कल के दिनों में बी टी एस टी लेवल दिया था, जिसके हिसाब से हमने अच्छा खासा आज मॉर्निंग में प्रॉफिट बुक किया। और आप जाके चेक कर सकते हो फ्री टेलीग्राम चैनल पर, जहां पर हमने कल के दिनों में हमने एक फ्यूचर में बाइंग पोजीशन दिया था, टारगेट बताया था सिक्स सिक्स हंड्रेड के करीब, और लगभग टारगेट आ चुका है। तो गाइस क्या सिंपल सा फंडा है, क्या स्टॉप लॉस, क्या टारगेट, क्या सपोर्ट, क्या रेजिस्टेंस बन सकता है। मैं प्योरली गाइस ट्रेंड लाइन जो सपोर्ट रेजिस्टेंस उसके ऊपर उसके बेस पर बताऊंगा ताकि आपको समझने में इजी हो। बाकी तो बहुत सारे तरीके चेक करने के, हार्मोनिक पैटर्न है, आरएसआई पैटर्न है, बहुत सारे पैटर्न जिसकी वजह से जिसके थ्रू हम चेक कर सकते हैं। मैं सिंपल से आपको बताऊंगा ट्रेंड लाइन के थ्रू कैसे चेक करना है। गाइस ये ट्रेंड लाइन का गाइस यहाँ पे ट्रेंड लाइन सेलेक्ट कर लो, आप जाके यहाँ से क्लिक करके चेक कर सकते हो, यहाँ से लेकर चल सकते हो। ठीक है गाइस, ये कहाँ पे कट रहा है आप देख देख लो गाइस। जितने भी यहाँ पर लो लो है लो को पहले मार्क मार्क कर लो, यहाँ मार्क कर लो, यहाँ मार्क कर लो, यहाँ मार्क कर लो। मतलब कहीं ना कहीं ये एक जो लाइन है ना गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ट्रेंड लाइन। तो गाइस ये ट्रेंड लाइन कहाँ जाके कट रहा है, तो वो काटने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा गाइस, सिंपल सा फंडा है, वो काटने के लिए हमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेना पड़ेगा। यहाँ पे जो भी लोज और लोज को हमें देखने पड़ेंगे। तो लोज कहाँ बन रहे गाइस, ये 590 के करीब। तो गाइस 590 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा गाइस natural gas के लिए। अगर इसके नीचे जाता है तो गाइस हम यहाँ तक वापस देख सकते हैं, बता देता हूँ गाइस कहाँ तक देख सकते हैं, यहाँ तक देख सकते हैं, मतलब 567 तक हम दोबारा देख सकते हैं अगर अच्छा खासा गिरा तो, या फिर 575 तो फिक्स होगा गाइस 590 के नीचे, ठीक है। और उसके ऊपर गाइस क्या ट्रेड बन सकता है, उसके ऊपर अगर हम 590 का सपोर्ट लेकर मार्केट बाउंस बैक करता है तो गाइस एक टारगेट बन सकता है 605, 605 के ऊपर जो टारगेट बन सकता है गाइस 6016। उसके ऊपर गाइस क्या टारगेट बनेगा मैं आपको लेटर ऑन बताऊंगा, बट गाइस याद रखना 590 इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है, 605 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये दो लेवल्स है, 595 के नीचे 575 का टारगेट बनेगा, 575 के नीचे छोटा और टारगेट बनेगा 567 का, 605 के ऊपर 616 का कंफर्म टारगेट बनेगा, ठीक है। तो 605 ये है, मैं बता देता हूँ गाइस, ये 605 है जो कि ये मैंने लाइन प्लॉट किया हुआ है, <coughs> इसके ऊपर गाइस 616 का टारगेट ये इजीली आपको दिख जाएगा, ठीक है। I hope आपको इजीली समझ में आ गया होगा गाइस। बाकी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें गाइस बताने के लिए हार्मोनिक पैटर्न के थ्रू बता सकता हूँ कि क्या क्या एक्सपेक्टेड टारगेट जा सकता है कहाँ तक, बट गाइस उसके लिए समझना बहुत देरी होगा आपके लिए, बहुत टाइम जाएगा, बट इट्स ओके गाइस. मैंने आपको सिंपल आपको ट्रेंड लाइन जो हॉरिजॉन्टल लाइन उसके बेस से मैंने आपको बता दिया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आप लाइव मार्केट में कमाना चाहते हो तो दोबारा आपको बोल रहा हूँ, मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, शुक्रिया, टेक केयर।